Hello guys, welcome to my channel. So guys, आज हम एक नया टॉपिक सीखेंगे, फ्रैक्शंस। एंड गाइस, मैं आपको अभी समझाऊंगी कि फ्रैक्शंस किसे कहते हैं, Fraction क्या चीज़ है। तो एग्जाम्पल के लिए मैं आपको समझा रही हूँ, तो इसलिए जैसे कि हमने एक सर्कल ले लिया, इसके हमारे पास कितने पार्टीशन है, 1 2 3 4, 4 पार्टीशन है। तो हमें इसका Fraction निकालना है। कैसे निकालेंगे? 4, क्योंकि हमारे पास 4 पार्टीशन है ना बस, तो इसलिए। और जो हमारे नीचे की डिजिट होती है उसे हम बोलते हैं डेमोनेटर। एंड जैसे कि हमारे पास ये 2 साइड्स फिल है, ठीक है, फोर, फोर पार्टीशन है और इसमें से बस 2 साइड्स फिल है, तो हम क्या लिखेंगे ऊपर, 2 साइड फिल है और कितने हैं पूरे साइड्स, मतलब कितने पार्टीशन है इसमें, 4, ठीक है। तो नीचे वाले डिजिट तो हमें पता चल गया, उसे बोलते हैं डेमोनेटर, और जो ऊपर वाले होते हैं उसे बोलते हैं न्यूमरेटर। ओके, तो ये बात क्लियर। अब देखो, अब हम क्लियर हो गया होगा कि ऊपर वाले डिजिट को न्यूमरेटर एंड नीचे वाले डिजिट को डेमोनेटर। तो फिर अब हमारे पास ये फोर, टोटल 4 क्वेश्चन है। अब हम इनको सॉल्व करेंगे एंड सीखेंगे कि इनको कैसे कैसे लिखा जाता है। देखिए, जैसे कि अभी मैंने आपको नंबर्स में बताया कि नंबर्स में हम कैसे लिखेंगे। अब यहाँ पर हमें वर्ड्स दिए हैं और इन्हें हमें किस में कन्वर्ट करना है, नंबर्स में। देखिए 2/5 कैसे करेंगे, 2 समझ में आ गया, वो ऊपर रहेगा, जो आगे वाले डिजिट होती है ना वो ऊपर रहती है, और जो हमारी सेकंड वाले वर्ड होता है वो नीचे रहता है। यहाँ पर क्या है, फिफ्थ यानी कि 5। जब हमें लिखना हो, जब हमें हमें एग्जाम्पल के लिए ये दिया हो नंबर फॉर्म में एंड हमें इसे कन्वर्ट करना हो वर्ड फॉर्म में, तो हम कुछ इस तरह लिखेंगे। और नेक्स्ट 3 8, इसमें 3 8 है तो सिंपल है, 3 लिखेंगे यहाँ पर और नीचे 8। 1 क्वार्टर, ये तो किसी को समझ नहीं आया, 1 क्वार्टर, 1 क्वार्टर कैसे करेंगे। देखो कि एग्जाम्पल के लिए जैसे हमारे पास ये सर्कल है, ठीक है, इसमें हमें समझ में नहीं आ रहा 1 क्वार्टर कैसे लिखें। तो देखो इसमें हमारे पास 4 पार्टीशन है, उसकी तरह ये बहुत ईजी है, समझ में आ जाएगा जल्दी। देखो हमारे पास 4 पार्टीशन है और इसमें से हमारे पास एक पार्टीशन फिल है, एक, बस एक, और टोटल कितने हैं, 4, तो यहाँ पर हम 1 लिखेंगे। तो इसका देखो आप बोलोगे वन, वन फोर्थ बनना चाहिए था ना इसका, पर हम इसे 1/4 में भी लिख सकते हैं और 1 क्वार्टर में भी लिख सकते हैं। तो आपको समझ में आ गया हो, होगा कि हम 1 क्वार्टर कैसे लिखते हैं। अब नेक्स्ट 1/6, बहुत इजी है, सिंपल है।
लेकिन गाइज जो हमारा वन बाय फोर होता है ना, बस उसमें हमें वन क्वार्टर लिख सकते हैं और वन फोर्थ लिख सकते हैं, वरना ऐसा नहीं है कि वन सिक्स्थ है इसमें भी हम वन क्वार्टर लिख सकते हैं, इसमें नहीं लिख सकते, बस हम वन, वन फोर्थ में ही वन क्वार्टर लिख सकते हैं। सो आई होप आपको Fraction समझ में आए होंगे। इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Bye bye.